केमचो विद्यार्थी मित्रो तमारू स्वागच्छे आपनी चैनल कौशिक बायलोजियान मैथ्स टुटोरियल मा गुचेट 2021 बायलोजियना सेंपल पेपर सोल्यूशन नी आ सिरीज मा आजे आपने अंतिम पेपर पंदर्मा पेपर ना 40 प्रश्ण ने तेना सोल्यूशन विशे अभ्यास करवाना छे आ स्टुटन तमें बरोबर सांबड़ियो आजे आ सेंपल पेपर पंदर ए आपनी आ गुचेट 2021 नी सिरीज नू अंतिम पेपर छे कारण के आउती काले लेके 6 ओगस्टना तमें गुचकेट 2021 नी एकजाम आपपा जेहरे या छो तो ते एकजाम मा तमें खुब सारो देखाव करो अने सारा माक्स मेड़ो तेवीज मारी बेस्ट विशिस छे जे विद्यार थी ओ आपनी चैनल साथे पेले थी कनेक्टेर छे तेमने ख्यालत छे कि आपने नीट माटे ओगनी सों MCQ नी सिरीज स्टार्ड करेले हती के जेमा धोरण 1112 ना दरेक चैप्टर ना आपड़े 50 most important MCQ ना सोल्यूशन जोईए छे अने तेमा ओल्रेडी आपड़े दोरण 12 ना मुखे ते 14 चैप्टर्स ना MCQ नो अभ्यास करी चुक्या छे परन तु गुचकेट नी एक्जाम होवाने लिदे आपड़े वच्चे गुचकेट ना सेंपल पेपर सोल्यूशन नी सिरीज स्टार्ड करेली हती तो अवे जहारे गुचकेट नी एक्जाम कंप्रीट थसे त्यारे फरीथी आपड़े ते नीट माटे ना जे चैप्टर जे शे चैप्टर जे शे ते स्टार्ड करेली छे ते रीटे ज मारे साते स्टार्ड कर जो के जेती तमें नीट माँ खुब सारो देखाव करेने सारा स्कोर आचिव करी शको तो आजे शरूवात करी आपड़े सेंपल पेपर जे पंदर छेल्लू पेपर छे तेना 40 प्रस्टन ने तेना सोल्यूशन्स थी प्रस्टन नंबर एक रुतू की ये चकर के मासिक चकर जे सस्तनों मा तेमना प्राजननिक तबग कामा सानुकुलित रुतू दर्म्यान जोवा मले तथा जे सस्तनों मा तेमना समगर प्राजननिक तबग का दर्म्यान जोवा मले तेमने अनुक्रमेशू कहे छे तोगा यहाहां आपने जे सवप्रथम जे आपे लुझे ते हैं कईयो कीदु छेके प्राजनरींक तब्बक का आमा सानुकुलित रूतू दरम्यान जोवा मले तो चोकस रूतू दरम्यान जे जोवा मले छेना आपड़ केया कईया छे रूतू किया संवर्दाको औने समग्र प्राजनुनिक तबक का दर्म्यान जोवा मले तेने क्यों माँचे सतत संवर्दको औने जेते आपड़ो रायट आंसर यहां आउसे ओप्षन बी रुतु की यह संवर्दको औने सतत संवर्दको प्रस्ण नंबर बे निच्चे ना सजीव मां एकिय औने द्रिकिय पित्रू दे धरावता सजीव अनुक्रमें किटला छे तो एकिय पित्रू देहनी जो अपड़े बात करे तो एकिय पित्रू देह मुक्य ते लिल, फूग, त्यार पाछी, द्रियंगी अने मोनेरा माँ जोवां बले छे लेकर यह अपड़े एकिय मां कई आउसे फूग, लिल, द्रियंगी अने मोनेरा अने इनी सामें द्रिक्या नी वाद करें तो द्रिक्या में मुखे तक यह आवसे त्री अंगी आवरूत बिजधारी अनावरूत बिजधारी अने मनुष्य अने जेथी ए सजीवनी संख्या आनुक्रा में बन्ने मां कई थें से 4-4 अने जेथी आपड़ो right answer आवसे option D प्रस्टना नंबर 3 निच्या आकरूती माँ दर्शावेल पुष्प माटे साच्चो विकल पसंद करो तो यह आपने जो पुष्प माँ जो ए तो आ जे भाग जे शेते सुन दर्शावे छे पुकेसर राइट और अंदर नी तरब जे आवेलू छे आ सुन दर्शावे छे स्त्रीकेसर एनो मटलब के एकज पूषप मा पूषप और स्त्रीकेसर बन्नेनी हाजरे छे तो एबा प्रकार ना पूषप ने के ना तरेकोणख माँ छे द्रीलिंगी पूषप अने द्रीलिंगी पूषप नो आ उदार अंजे शे तेसुन दर्शावे छे सक करियू अने जेती आपडो राइट आंसर आउसे ओप्षन ए द्रीलिंगी पूषप सक करियू प्रस्ना नमबर 4 अंडक खाली जग्या वडे जरायू साथे अने अंडक नो दे खाली जग्या वडे अंडक नाल साथे जोडायलो छे तो X ने Y ने सूँ कहीए jsैं तो आपने ख्याल छे के अंडक मुख्य ते अंडकनाल अथ तो अंडकदन वड़े जराय्यू साथे जोडायल होई छे अना जारे अंडकना देहिनी बाद करिये तो ते मुख्य ते अंडकनाल साथे बीज केंद्र द्वारा जोडायल होई छे अने जे थिये यह आपड़ो राइट आंसर आउसे ओप्षन सी अंडग दंड अने बीज केंद्र प्रस्न नंबर पांच निचे नामाती केटला विधानों खोटा छे ते माटे योग्य विकल पसंद करो तो पेलू आपएलू छे सहाय कोशो अंड चिद्र नी टोच तरफ तंतूमे प्रसाधन नू एक विसिस्ट प्रकार नू स्थुलन धरावे छे तो ते विधान साचू छे बिजु आपेलू छे पराग नलिकाने सहाय कोश मा पहुचाणवानु कारिये तन्तु में प्रसाधन द्वारा थाई छे तो ते विधान पन साचु छे त्रिजु विधान आपेलू छे अंडग छीद्र तरफ ना त्रण कोशो भेगा मली प्रती द्रूब्य कोशो औने अंडग तल तरफ ना त्रण कोशो भेगा मली अंडप्रसाधन ना कोशो नी रजना करे छे तो आ विधान के उथसे खोटू कार्ण के प्रती द्रूब्य मोटो केंद्रस्त कोष द्रिक किय अड़के 2N जारे तेनू प्रत्तेक द्रूबिया कोष केंद्र एक किय होई शे तो ते विधान साचू शे पांचमु जोए तो परागनली का अंडग चिद्र द्वारा तंतुमे घटकोनी मदत्ती मात्र एकर सहाय कोष मा प्रवेशे शे तो ते विधान पर साचू शे अला ही आपण जोए तो आपने जे आपेला विधान हो छे ते पैकी खोटू विधान मात्र कयो छे त्रीजू अने जे ते आपणो राइट आंसर आउसे ओप्शन बी मात्र त्रीजू विधान खोटू छे प्रस्णल नंबर 6 निचे दर्शावेल एक वनस्पती मात्ये योग्य विकल पसंद करो आपने जे टेक्सुग मात्य डायग्राम आपेलो छे बरबा ते कई वनस्पती दर्शावे छे के जे मा आजे पुष्प विन्यास जे शे तेके ओछे संकुचित अने एनी अंदर आजे तंतु में जेवी रचना जोवा मले छे बरबर ते दमारा कई आछे पुखेसर के जे सुविक्सित होई छे अने कारण काई याँ जे पुखेसर जे शेकेवा छे खुल्ला के जे मा मुखेते पराग नेनी प्रक्रियाकेना द्वारा थाई छे पवन द्वारा अने जेना लिदे यापने राइट आंसर जोई ये तो कई अथासे ऑप्षन ए के संकुचित पुष्पविन्यास सुविक्सित पुकेसरो अने पवन परागित वनस्पती प्रस्ना नंबर साथ ए आपेलू छे प्रशुक्रकोष माथी शुक्रकोष रुपांतर थ प्रक्रिया कई छे तो प्रशुक्रकोष माथी जे परिपकवज शुक्रकोष निर्मन थाय चे प्रक्रियान कई केवमाँ चे शुक्रकाय अनतरण के जेथे या अप्ड़ए तियर जोई शक्के तो A और B उप्षन आवी शके त्यार पाची B आपेलू छे शुक्रकोषो न प्रक्रिया आपड़ो राइट आंसर जे शेक हो थासे ऑप्षन बी प्रक्रिया ए शुक्र काया अंतरन कोशो सर्टोली कोशो अने सी प्रक्रिया जे आपड़ी छे कही थासे स्पर्मियेशन प्रस्ण नंबर आट नीचे नामा थी अ संगत बाबत अलग करो के जेमा पेलू आपएलू छे प्रात्मिक पूर्व अंड कोशनी फर्ते ग्रंथिया कोशो नुश्तर रचाए के जेने प्रात्मिक पूटिका कहे छे तो ते विदान संगत छेले के साचू छे बिजू आपेलू उशे प्रात्मिक पूर्व अंड पूर्व अंड कोशो अने थिकास तरोथी आवरित बने तेने दृतियक पूर्व अंड कहे छे तो ते विदान पन के उचे साच्चू त्यार पछी C आपल उशे द्रित्यक पूटिका मा एंट्रम रचाए के जैने केमाँ छे ग्राफियन पूटिका तो ते विधान के उशे खोटू प्रस्न नंबर 9 निचेना विधानों माटे योग्य शब्द पसंद करी जवाब आपो तो पेलू आपेलू छे योवन आरम मा थतो प्रत्थम रुतूस्त्राव तो जे प्रत्थम रुतूस्त्राव जे शेते ने केना तरे कोड़ खोम आवे छे रजो दर्शन और जे थे आपड़ो तेरे पेला मा जो एतो C और D ओप्षन जे शे आविशके त्यार पाछी बिजू आपेलू छे प्रत्थम रजो धर्म थी बिजा रजो धर्म बच्चे नी चक्रिय घटना तो जे चक्रिय घटना जे शे तेने केना तरे कोड़ खोम आवे छे रूतू चक्र के जे थी मात्र बिजू जे शे डी ओप्षन मा ए आपड़ो साच चू शे आएमा रूतू स्त्राव खोटू थसे त्यार पची त्रीजू आपेलू छे रूतू चक्र ना शरूवत ना त्रणखी पांच दिवसों मा रूधिर्णो स्त्राव तो एने रूतू स्त्राव तरीक ओडख्वामा आवे छे आने छेल्ले चोथू आपेलू छे के 50 वर्षनी उमर आसपा स्रूतू चक्र बन थाई छे तो तेने मेनों पोस तरीक ओडख्वामा आवे छे आने जे थी आपड़ो राइट आंसर जो ये तो कोई थासे ओप्षन डी प्रस्ण नंबर 10 अंतह कोष समूना कया कोषो बदीज पेशिवने अंगोर ना निर्माणनिक शमता धरावे छे तो अंतकोष ना सम मूखे जे माथी मूखे ते गर्भ स्तरों ना निर्माण थाई छे तेना कोषो मा आवेला स्टेम कोषो एकेवा होई छे के जे माथी दरेक प्रकार ना आपड़ा शरीर ना पेश ये था तो दरेक प्रकार ना कोषो नू निर्माण थाई शरके छे अन् नथी तो ए माटेनों साचो विकलप आउसे option C निरो दलेके एक वकत निरो दलेके कोंडोम नो जो उप्योग आपणे करी लेए तो तेज कोंडोम नो फरिते आपणे उप्योग करी शकता नथी प्रश्ण नंबर बार निचे नामा थी कई गर्ब अवरोधक पद्धतियों खुबज असरकारक परन्तु तेनी पुनस्थापित ता घणी नबली छे तो आपेला ओप्शन परेके आपने ख्याल चे के जारेपन गर्ब अवरोधक पद्धति के जे पुनस्थापित ना थी येमा हम्मेशा कई आउसे सस्त्र क्रिया अले के कातो पुरुष नस्थ बंदी अथो तो स्त्री नस्थ बंदी के जेने अनुक्र में वासेक टॉमी औने ट्यूबेक टॉमी तरेके ओडख्वामा आवे छे के जे था आपड़ो राइट आंसर आउसे ओप्शन बी प्रस्ण नंबर तेर ए रुदिर जूथ वाड़े व्यक्ति ने रुदिर नी आवश्शक्यता छे तो कईू रुदिर जूथ धरावतू रुदिर तेने आपी शकाए तो ओल्रेडी स्टूडेंस में तमने आगल बतावी उचे कि आपड़े रुदिर जूथ माटे कई रीते जो आनूँचे जो तम यह जूए कोई पड़ी वीडियो मा न जो यह तावड़े फरीते यह एक्स्प्लेंग करदाओ कि तमारे सव ब्रतम कुसू लखवानूँचे तो आपड़े जूथ ऑदाओ कि तो न जो ज़ना आखे से के ब्रतम तो आपड़े जाएको जो तो आखे से के आपड़े जोट और आप़े पोताने रुधिर आपी शक्षे, B वालो पन पोताने रुधिर आपी शक्षे, A पन पोताने रुधिर आपी शक्षे, A पन पोताने रुधिर आपी शक्षे, A बी वालो पन पोताने रुधिर आपी शक्षे, A पन पोताने रुधिर आपी शक्षे, A पन पोताने रुधिर पूत्री जन्म वानि संभावना थु न केटला थका हशे और आमा घणा बदा विद्यार थ्यों कन् फ्यूस है चार पूत्रि पूत्री जन्म वानि संभावना केटी प्न तमारे自然 योई चार पूत्री ओ अगला प्रस्ण नंबर पंदर ंद्री शंकरन प्रयोग मा F1 पेडी ना छोड़नू स्वफलन करावता मलती F2 पेडी मा पीला अने लिला बिज ना विसलेशन नू प्रमाण केटलू हशे हवे अहे तमने कहवा मावलू छे द्री संकरन प्रयोग परंतु आपने जे विसलेशन पूछेलू छे ए विसलेशन मात्र एकज लक्षन माटे पूछेलू छे बिजना रंग माटे नू पिला बिज अने लिला बिज अवे द्री संकरन प्रयोग मा पण जोतम में मात्र एकज लक्षन ने ध्यान मालो बरबर तो एना विसलेशन नू प्रमाण तमारा एक संकरन प्रमाण एज मन से तो जेथी आई आपने मात्रे एक बिजना रंग माते नू विसलेशन पूछेलू छे तो ए तमारा एक संकरन प्रयोग मा जे F2 पेडी मा प्रमाण जोवाँ मला जे कईू 3-1 ए 3-1 प्रमाण अईया पणापने एज प्राप्त थाये छे अन्य जेत्य आपनो राइट आंसर आउसे ओप्षन बी 3-1 प्रश्ण नंबर 6 मेंडल ना द्री संकरन क्रोस ना माध्यम थի प्राप्त संततीनी खूल संक्या F2 पेडी मां बार सो एसी छे तो ते मां थी केटली संतती पूनुद सन्योजित प्रकार नी हशे तो होजार आपणे मेंडल ना द्रीज संकरन प्रयोग ना F2 पेडी मा जे स्वरू प्रकार जोवा मड़े छे तेनो गुणोतर जोईए तो ते गुणोतर केटलो होई छे 9 जेम 3 जेम 3 जेम 1 एनो मड़ लगके जो आपणे कूल संततियोंनी संख्या जोए तो कूल संततियोंनी संख्या केले थसे 16 संतति अना 16 संतति माथी जो पून संयोजित जोए तो यो मात्र केटली दर्शावे छे 3 जेशे के जे पून संयोजित लक्षोन दर्शावे छे अलके 16 संतती पईकी तमारी 6 संतती जेशे केविछे पुनसयोंचित परंतु अहीं आपने जे संतती ओनी संख्या पेली छे केटले छे 1200NC तो एना धर अहीं आपने जोए तो 16 जेशे तमारो 16 गुणोत्तर जेशे एकेटली संतती दर्शावे छे 1200NC परं आपने जेशे पुनसयोंचित वाड़ाई केटला छे 6 तो आपने करेशे केट 6 जे होई तो एक केटली संतती ओनी निर्देशन कर से तो यह सून थसे 1200NC गुणिया 6 छेदमा सो आउसे 16 तो 68 केटला था था शे 108 आवी सटला यहाँ आउसे प्रस्ण नंबर सत्तर रंगसुत्र 21 मा त्रण कोपी ना कारणे सुर्टालेस रंगसुत्र धरावती स्त्री ने कई विशिश्ता साथे जोई शकाया थो तो जोड़ी शकाए तो आपने यह क्लियरली वस्त्वेक बतावे लिशे तेह सून छे के 21 मा रंगसुत्र नी जे जोड़ी जे शे तेमा त्रण कोपी शे लएक है 21 मा रंगसुत्र ना जोड़नी अंदर एक वधार्णु रंगशुत्र धखल थ हेलू जेके जने सकत्र आपणी कहहे जे देहिक रंगसुत्र नी ट्राइसोमी अने ते मुख्य ते केनू उदारां छे डाउन्स सिंड्रोम नूगे जेथे आपड़ो राइट आंसर आउसे ओप्षन ए डाउन्स सिंड्रोम प्रश्ना नंबर अढ़ार बेक्टेरियो फेज वाइरस माथी बेक्टेरिया माँ प्रोटीन अथवा डियने बन्ने माथी कोण प्रवेशे छे ते शोढ़व माटे हर्शी एने चेज ना प्रयोग माँ क्रमिक तब्बकाव कया छे तो वे हर्शी एने चेज द्वारा जे प्रयोग करवा माँ आवेलो हतो ते माँ सव प्रथम जे बेक्टेरिया छे तेने वाइरस ती संक्रमिक करवा माँ आवेला हता अने संक्रमन बाद एलोकोई सुंकरे लो तुके जे पणावे द्रावन छे ए द्रावन ने मुखे ते ब्लेंडिंग करे लो तुके जे थी जो वाइरस तमारा बेक्टेरिया नी उपर चोटेला होई तो ते त्या थी दूर थाए परक्रिया न कैई के वामात तो टो ब्लेंडिंग औने ब्लेंडिंग करे आप बाद ये शोंकरवा माई लो तो शेंट्रिफ्यूगेशन के जे थी तमारा जे भारे बेक्टेरिया हासे ए तली बेसी ज़से अने जे वाइरस हलका जेशे ये तमारा द्रावण मा उपर हाजर रहेशे अने जे थे ये आपने साचोक्रम जोए तो पेला कवयो हतु संक्रमन त्यार पाची ब्लेंडिंग करवा मावी अने अन्ते सेंट्रिफ्यूगेशन अने जे थे आपनो राइट आंसर आउसे ओप्षन सी प्रस्ण नंबर ओग निस निचे नू विधान कया विग्णानिक ने लागू पड़े छे ते जणाओ और लेके कया विग्णानिके ते विधान आपेलू छे विसिस्ट जोडनी जानकारी पची आनोंशिक द्रव्यना नवा स्वरूपना निर्माणनी प्रक्रियाओ विशे ततकाल सुजाव करवा थी बची शकातू नथी तो आ विधान जे शे ए मुख्यते जे स्वयम जनननी प्रक्रियामाटे नोचे अर्धरूरी गट सिद्धान दाप्पामाँ हो तो वाट्सन अने क्रिक द्वारा बरबल तेनुआ विधान छे औने जेती आपड़ो राइट आंसर आउसे ओप्षन बी वाट्सन अने क्रिक प्रस्ण नंबर 20 पाशांतर नी प्रक्रियादर अम्यान प्रथम अवस्थामाँ एमिनो एसिर स्वयम एटीपी नी हाजरीमाँ सक्रिय थै पोताना सबंधिर टी आरेने साथे जोड़ाई जाए आ प्रक्रियाने श्रूं कहे छे तो टी आरेने जारे एमिनो एसिर साथे जो अमायनों असाइलेशन प्रस्णा नंबर एक वीस इकोलाई बेक्टेरियाने एन 15 ना समर्दन माध्यम मां 40 मिनिट मांटे व्रुद्धी थावा देवामा आवे तो एन चवुद चवुद नू प्रमाण DNA मांटे किटलू मल शे तो हवे यहां जो दाखला तरीके आपड़े य N14 प्रकार ना नाइट्रोजन आवेला हसे परन्तु हवे आपड़े आ बेक्टेरियाने कया माध्यम मां मुखवानू छे N15 अलके अवे जे नवी शूंखला निर्माण थावा नीशे तेमा एक शूंखला तमारी कई हसे N15 नी बने लिगने एक तमारी कई हसे पित्रू शू प्रथम 20 मिनिट मां तमारा 2 DNA ना अनुन निर्माण थासे के जे मां आपेला जे DNA जेशे मां थी 2 पित्रू शूंखला उच्छोटी पड़ से अने एनी सामे तमारा 2 N15 धरावती 9 शूंखला नू निर्माण थासे हवे पच्छी नी 20 मिनिट नी बात करिये लेके बिजो जे तमारों कोष्ट चक्रनों तबको चाल से ले 20 मिनिट कांके अपने 40 मिनिट मांटे पूछेलू शे तो हवे यह सून थासे के तमारा जे प्रथम DNA उपर देखाई शे एमा थी 5 बे पित्रू शूंखला अने जेमा बिजू पित्रू जे शे शूंखला एक कई शे एन 15 प्रकानू राइट हवे आप बन्ने नी सामे जे नवाप DNA नी शूंखला उन दिनमान पाम से बन्ने के विप्रकाने से एन 15 एवी जी ते जो बिजा DNA नी बात करे तो बिजा DNA माथी पणसुन थासे एक एन 14 पित्रू जित्ट अमारी जे पन्संत्ति वो निर्मान पामे शे फिपना DNA नी पामे शे एमाता में जो हिश्प्रको के 50 ट्रका जे वा DNA हशे के जह माँ N15 औने N14 प्रकाने शुँखला असे औने 25 टका मां बनने शुँखलाव N15 प्रकानी असे अलके N14 N14 प्रकानों कोईपण DNA यहां जोवा मल से नई अने जे थी आपड़ो राइट आंसर जे शेकर यो था से ओप्षन D 0 प्रस्ण नंबर 22 बधा जनीनों जे RNA ना स्वरूपमा व्यक्त थाये छे तेना विश्य ध्यान आपपानी बाबत अने जनीन मां जोवा मलता बधा जिनोम ना कोडिंग औने नोन कोडिंग अनुक्रमोंनी जानकारी प्राप्त करी तेना कारियोंने नेधारित करवानी बाबत अनुक्रमे शूं कहाए छे तो आया पने जे बे पद्धति हो अटके बे रीत दर्श्याविली छे ते मुख्य ते कही छे युमन जिनोम प्रोजेक्ट नी जे कारियो प्राणे आले मां उप्राएली बे पद्धति हो जे मां एक पद्धति युँ के छे के आपने जेटला मां थी RNA बने चे अनके एक कवाके बाएं चे के Express धाई छे ऐनी Sequence टोद्धवान उझे उप्रेश युँ एनक णीति हमाऊँ voice-on mean બી કે પેલી પદ્ધતી છે એક્સ્પરેસ સીક્વંસ ટેગ જને કેના તરેકોળ ખામ આવે છે ઈ એસ ટ અને બીજું છ મળે છે બરબર એ ડીએને ફીંગ્ર્પરેંટીંગ માટે એટલુ પર્યાપત ને હશે અને જેથી આપણે સુંક્રવવા મેળવીને દીએને ફીંગ્ર્પેંટીંગ કરી શકીએ પ્રસ્ણા નંબર ચોવીસ કેંસંની આ સાધ્ય ગાંઠ અને આ પ્રકારના ખુબ બહી જનક ગુણધર્મ ને સું કહે છે તો પેલા તો આયે જે બતાવે લું છે કે તમારા આંસાર આઉસે આપ્શન B મેટા સ્ટેસિસ પ્રસ્ટા નંબર પચ્ચિસ કઈ દવાવો દવારા એરસનો આંશી ક્રિતે થાય શકે છે કે જે રોગી ના સંભવીત મૃત્યુને ટાળી શકે છે પરંતુ રોકી શક્તી નથી અલકે એડ્સ થહેલો હોય તોતે વ્યક્તી નેવી કે દવાપી જોએ કે જેથી એડ્સ નેરીતે થોતો રોક છે એચાઈવી વાઈરસ આને જે એચાઈવી વાઈરસ જેછે તે કેયા સમુનો વાઈરસ છે વને જેથી એરીટો વાઈરસ સમુની સામે જેદ દવા લેવામાં આવેશે ને સુંકે આમાં છે અંટી રીટો પ્રસ્ણ નૂબર 26 નીચે નામાં થી નિશ્ક્રેતા પ્રતિકારક્તાનું ઉધારણ કયું નથી નીશ્કરેર પ્રતિકારક્તાની વાદ કરેતા તો નીશ્કરેર પ્રતિકારક્તા સુંથશે માતા તરફ્થી ડારેકલી એનટિબોડી પ્રાપતે થાય છે તો એ પણ નિશ્કરે પ્રતિકારક્તાનુ ઉધારણ છે સી આપેલું છે સર્પ દંસના કિસા માં સર્પ વિરુત તયાર કરેલ એનટિબોડી આપ્પિદો એપણ વિદાં થસે જેને સક્રીય પ્રતિકારક્તા કયે છે અને જેથી ડીજે છેતે નિષ્ક્રે પ્રતિકરક્તાનું ઉધાર અને નીશંદન દ્વારા જે થંડા પીના જે મેળવા માવે છે તે કયા છે વીસ્કી બ્રાંડ્ડીયને રમ કે જે આપણો રાઇટ આંસર થસે ઉપ્શન B પ્રસ્ણ નંબર 28 એલેક્જાંડર ફલેમીંગ જે બેક્ટેર્યા પર કાર્ય કરી કયુ હતુ અને તે કયા બેક્ટેર્યાની વરુદ્ધ્ય ને અટકાવતુ હતુ તે ક્રમર્ષ્ય જણાવી યોગ્ય તે આપ્શન એ પેનિસિલેમ નોટેટમ પેનિસિલેન અને સ્ટેફાય્લો કોકાય પ્રસ્ણ નંબ્ર ઓગંત્રીસ નીચે આપેલ આક્રુતિમાં જેલ્ણા કયા છેડાપત ડીએનાનું સેંપલ કુપમાં ભરવામાં આવે છે ખાડા જેવી રચના જેલમાં બનાવામ આવે તેમાં આપણે સુંકરીએછે ડીએનએનું સેંપલ વહણ પામાની શરવાત કરશે અને જેથ્ય આપણે કેશકે કેશકે કેકે કૂપમાં જે તમે ડીએનેનું દ્રાવણ ભ દ્વારા પુન સઈયોજીત અને બીન પુન સઈયોજીત ને અલગ કરી શકાય તહેય આપણે જે પેલું વિધાના પેલું નીષ્કરેત હવાના કારણે જે પુન સઈયોજીત્ય કરોમાં છે એક જટિલ પ્રકર્યા છે સુકા મે જટિલ વાઇટ સ્ક્રીનીગ કે જેની મદા થી તમે રંગ સરજક પદાર્થો ની હાજરીક ની આધારે તમે પુના પસંગી કરી શકો છો અને જેથીએ ને આપળો રાઇટ આંસર જેશે કયવાવસે આપશ્ય એ રંગ સરજક પદાર કે જેમાં તમને ટેક્સ્બુક માં આપેલું ઉશે ઉદારાં કે જેમાં જો તમને રંગીન કોલોની જોવાં જેમાં કોઈ પણ બાહીય ડીએને દાખળ થેયલું નથી જો બુરાં રંગની વસાહતો મળે તો એસું બતાવા છે કે તે બીન પુન સંયોજીત વસાહતો છે અને જો વાઇટ રંગની તમને કોલોની જોવા મળે તેનો મળલે કે એમાં તો રાય્ટ આંસર કે આવેલો છે ઓપ્શન એ રંગ સરજક પદાર્તની હાજરી પ્રસ્ન નંબર 31 નીચે નામાંથી પ્રાણી કોષ અને વણસપતી કોષમાં પુન સંયો જીત ડીએનએનને સ્થણાં તરિત કરવા માટે કઈ પદતી સવથી અનુકુળ રઈ છે તે ક્રમશ જણાઓ તો આપણને જે સક્ષમ એજમાન બણાવાની પેલી પદતી આપળી છે જે માપણે કાશમ આએન દવારા સારવાર આપે છે એ મુખ્ય તે કોણી માટે ઉપયોગી છે બેક્ટેર્યલ કોશો દવારા પ્રાણી કોશો ની વાત કરે તો પ્રાણી કોશો માટે તમારઈ સુક્ષમ અંત દી સુક્ષમ અંતક્ષેપણ અને જેવ પ્રાક્ષેપેકી કે જનીન્સ ફોટક પ્રસ્ણ નંબર 32 કેયા વેગ્ણાનીક્ષેક્ષેત્ર પ્રયોગો દર્શાવે છે કે મોટા અને સ્પરધા રુપે પ્રસ્ણ નંબર 33 ફાંત્રિસો મીટર થી વધારે ઉંચાયવાળા ઉત્તુંગ વિસ્તારોમાં જવાથી ઉતુંગતા જે ઉતુંગતા બિમારી જે તેની સામે અમુક અનુકુલનો મણુષ્ર દવારા અંદર થી અલેકે ધારમી ક્રિતે કેળવાઈ છે તો તેનું કલું નમાં મુખ્ય તે સુંં જવા મળા છે કે રક્તકણો જેશે તેનું ઉત્પાદન વધ ધારો કરીને આપણે એ ઉતુંક્તા બિમારીનું સમાધાન મેળવી શકે છીએ પ્રસ્ણ નંબર ચોતરીસ એન 65 અને d બરાબર 45 હોએ તો dn બાઈ ડt નું મૂલ્ય કેટલુ થશે તો આપણે જારે dn બાઈ ડt ની વાદ કરે તો dn બાઈ નું થશે 20 અને n જેશે આપણને કિંમત કેટલી આપએ લી છે n ની કિંમત 100 તો 20 ગુણ્યાં 100 કર 100 લકેલા થશે 2000 અને જેથી dn બ તથવા તો ધનેડા માટે r નુ મૂલ્ય 0.12 તો એ પણ્ સાચું શે c આ પેલું છે 1911 માં ભારતની માનો વસ્તી માટે r નુ મૂલ્ય 0.0205 તો એ પણ્ સાચું મૂલ્ય શે અને ડી આ પેલું છે 2011 માં ભારતની માનો વસ્તી માટે r નુ મૂલ્ય 0.333 તો તે મૂલ્ય જેશે તે કે ખોટુ મૂલ્ય 0.0205 આને 2011 મૂલ્ય 0.0105 આને 2011 મૂલ્ય ઘટી ને કે તે 0.0105 આને જે થે ને આપળો રાયટ આંસર જે છે તે કયો કરવાની પરભખીનીક શમ્તા પર આધારિત છે તો તેમાં શીકાર વસ્તી અને પરભખીને માટે નીચામાં થી સફલ થવા માટે પરોભ જિવી યજમાની ક્રિયાવી દીને નીશ્વળ તથા બીન અસર કારક કરવા અને યજમાની જિવણ શેલી ને અનુરૂપ થવા નીચેના માથી કયા અનુકુલનો પરોભ જિવી દવારા વિક્ષિત થયાં પરોભ જિવ અનુકુલન પણ સાચું છે અને જેથ્ય આપણ કરીશકે કે આપેલા તમામ અનુકુલનો કે વાછે સાચા કે જેથ્ય અને તેના આધારે અને તેના આધારે અને તેના આધારે આત્ય જેથ્ય જાત્ય ઓજેશે તેએ માત્ર જવાબદાર નથી તેલુ આપેલુ આપેલુ છે જાતી વેવેત્ય કરણ માટે લાંબો ઉદવીકાસીય સમઈ તે મુખ્યત જે સમસીતોષન વીસ્તાર જેશે તેમાં જાતી ઉદવો માટે ભૂતકાળમાં થલેલા હીં પ્રપાત વધારે હતા આને જેથી એ વીસ્તારોમાં જાતી વીવીતા કેવી જોવાં મળેશે ઓછી જોવાં મળેશે આને જેથી આપણી જે પરીકલ્પના ખોટી જેશે કયું છે બીજુ કેજેથે આપણો રાય્ટ આંસાર આવુસે ઓપ્શન B પ્રસ્ણ નંબર ચાલેસ એક જાતીનું વિલોપણ નિશ્ચીત પણે બીજી જાતીના વિલોપણ તરફ દોરતો સહોપ કારિતાનો સહવિકાસનો કિસ્તો કયો છે તેકતો આપણે સહ વિલોપણ પણ જોવાનું છે ને સહોપ કારિતા જેશે તે પણ જોવાનું છે અને જેના લીદે આપણો રાય્ટ આંસર જેશે તે કયો થવાનો છે આપશ્ં ડી વનસપતી અને પરાગ વાહકો કાંગી જો વનસપતી અને પરાગ વાહકો જેશે હમેશા કેવા હોઈ છે છે લગે કોઈ ચોકતે વનસપતી ના પરાગ ચાલીસ પ્રશ્ન અને તેના સોલ્યુશન તો જો તમને આ સોલ્યુશન માં કોઈ પણ ડાઉરસ હોય તો તમે મને કમે ત્યાર બાદ આપણે ફરીથી નીટ ની જે ઓગ્યુશો એંસ્યુની સીરીસ કંટીન્યું હતી તે કંટીન્યું કંતાળાાબાબાામ કૂ઼ીાારા કહ૧ુંંામ કાાાયું કરારાાાહંાાાાાયાાાા झाल झाल